नमस्कार, Tpv News में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ रुपल शर्मा। आइए रुक करते हैं खबरों की ओर।
रावला घड़साना रोड पर ओवर कंट्रोल होकर एक कार नहर में जा गिरी, जिससे दो व्यक्ति गंभीर रूप से घायल हो गए। उनको घड़साना हॉस्पिटल पहुंचाया गया। बताया जा रहा है कि गाड़ी के सामने बाइक आने के कारण ये हादसा हुआ, जिससे गाड़ी अनियंत्रित होकर सीधी नहर में जा गिरी। ये गाड़ी घड़साना से रावला की तरफ जा रही थी। श्रीगंगानगर के पदमपुर में इंदिरा कॉलोनी से 40 सालों से आबादी क्षेत्र में मौत का काल बनकर गुजरने वाली तैतीस हजार विद्युत लाइन को विद्युत विभाग ने विधायक निधि से 70 लाख की लागत से पदमपुर फीडर की तैतीस हजार वोल्टेज केजरी लाइन को अन्य जगह पर शिफ्टिंग कर विधायक गुरमीत सिंह कुन्नूर ने इसका लोकार्पण किया। इस दौरान बड़ी संख्या में वार्ड पार्षदों और प्रमुख व्यक्तियों ने कुन्नूर का फूल मालाओं से स्वागत सम्मान किया। मौके पर गजसिंहपुर पालिका अध्यक्ष चमकौर सिंह, विद्युत विभाग के अधीक्षक अभियंता श्रीचरण, सहायक अभियंता रामगोपाल सहित अन्य नागरिक उपस्थित रहे। प्रतापगढ़ के अरनौद उपखंड क्षेत्र में जिला कलेक्टर प्रकाश चंद्र शर्मा ने गौतमेश्वर महादेव के दर्शन किए, साथ ही औचक निरीक्षण भी किया। इस दौरान मंदिर में पूजा अर्चना की गई। जिला कलेक्टर ने जन जन की आस्था का केंद्र रहे गौतमेश्वर महादेव के पावन स्थल के विकास के लिए योजना बनाने के निर्देश दिए। इस दौरान जिला कलेक्टर के साथ उपखंड अधिकारी सीमा खैतान, तहसीलदार अजय कुमार मीणा मौजूद रहे। बीकानेर के संयुक्त किसान मोर्चा धरने को कचहरी परिसर पर चलते हुए आज दो सौ तिरानवे दिन हो गए हैं, लेकिन ये धरना अभी भी जारी है। जब तक किसानों की मांगे पूरी नहीं होती तब तक ये धरना जारी रहेगा। धरना स्थल पर काफी संख्या में लोग मौजूद रहे।
बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। देखते रहिए Tpv News.